गुब्बारों का महत्व हमारे जीवन में अलग-अलग जो हमारे स्टेजेस होती हैं लाइफ की, उसमें रहता ही रहता है। जब आप बहुत छोटे थे तो गुब्बारे से खेलते थे, थोड़े बड़े हुए तब होली के समय गुब्बारे में पानी भर के, रंग वाला पानी भर के आपके पड़ोस में रहने वाली वो हसीन लड़की पर फेंका करते थे। फिर थोड़े बड़े हुए और जब आपने सेक्स का एक्सपेरिमेंट किया, उस वक्त भी आपने गुब्बारे का प्रयोग किया कॉन्डोम के रूप में, जो कि हमें हमेशा करना ही चाहिए। और पुरुषों के मन में जो औरत का अंग बार-बार लगातार उनके माइंड में आता है, वो उनके गुब्बारे ही होते हैं। ये जो औरत ब्लाउज़ पहनती है या टॉप पहनती है लड़कियाँ, इसके नीचे गुब्बारों का खजाना होता है, जो कि मर्दों और लड़कों को बहुत ही पसंद होता है। तो आज इन्हीं गुब्बारों के बारे में हम बात करने वाले हैं और मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि जो यंग लड़के होते हैं, मतलब ये लौंडे टाइप के जो होते हैं, <clears throat> जो भी 18 साल से ऊपर निकल चुके हैं और 30 से कम हैं, आजकल शादी क्या है 27, 28, 29 साल में हो रही है, इसे 30 तक का लेवल दे दिया है मैंने। इन लड़कों को या लौंडों को किस प्रकार के गुब्बारे पसंद होते हैं, मतलब औरत के स्तन होते हैं, जो लड़कियों के स्तन होते हैं, किस प्रकार के पसंद होते हैं। लड़कियों के लिए ये बहुत इंटरेस्ट का विषय होना चाहिए, क्योंकि उन्हें भी अट्रैक्ट तो करना ही है लड़कों को, और एज ग्रुप यही है ना, 18 टू 30 के बीच में, 30 के बाद कोई अंकल को तो अट्रैक्ट करोगे नहीं आप। तो इसलिए लड़कियों के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है ये जानना, और लड़कों के लिए भी जानना ज़रूरी है, और सभी के लिए जानना ज़रूरी है कि जो यंग लड़के हैं, जो लौंडे हैं, इनको किस प्रकार के गुब्बारे पसंद होते हैं। I am sure आपको इस बारे में जानना है, और अगर आपको जानना है तो एक ही चीज़ करना है, आपको मेरे साथ पूरे वीडियो में बने रहना है। अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना है। गुब्बारों की जो हम बात करते हैं या स्तन की बात करते हैं या बूब्स की बात करते हैं, 8 नंबर बहुत ही ख़तरनाक माना गया है, क्योंकि देखिए जो ब्रेस्ट साइज़ होता है 32 बढ़िया है, 34 बढ़िया है, 36 बढ़िया है, 38 होते हुए हो, होने पर बहुत ज़्यादा उभार हो जाता है। हिंदी में कहते हैं ना कि अति सर्वत्र वर्जित, अति हो जाती है तो अच्छा नहीं लगता यार।
नीचे की तरफ जाएं, 34 ओके है, 32 ओके है, 30 ओके है, 28 से नीचे चले जाए, 28 8 नंबर, तो इसमें फिर अंडर डेवलप हो जाते हैं। फिर यार उनको मज़ा नहीं आता है, देखने में भी मज़ा नहीं आता है, सेक्स के दौरान भी मज़ा नहीं आता है। पर ये बात बताऊं मैं कि जो लौंडे हैं, जो लड़के हैं, उनको उभार वाला जो ब्रेस्ट होता है, जो बूब्स होते हैं या स्तन होता है, वो बहुत ही ज़्यादा पसंद होता है। जो यंग यंग लड़कियां हैं अभी 18, 19, 20 साल की, जिनका इतना उभार नहीं है, या तो वो अच्छा डाइट ले रही हैं, एक्सरसाइज कर रही हैं, या नेचुरली भी उनके इतना उभार नहीं आया है, वेट भी उनका कम है, दुबली पतली है, वो दुबली पतली कभी भी उन लौंडों की फैंटेसी में नहीं आती है। उनको तो वही आंटी पसंद आती है कि जिनके बहुत ज़्यादा उभार होते हैं। और कोई भी ऐसी औरत होती है, उनकी टीचर होती है, जिनके उभार बहुत ज़्यादा रहता है, उनको बहुत पसंद आती है। कॉलेज में भी वो लड़कियां जिनका उभार ज़्यादा रहता है वो उनको पसंद आती है। अब देखिए, इसमें नेचुरल बात ये है, इसका कारण क्या है ये हम जानने की कोशिश करते हैं। बिल्कुल Saral Bhasha में मैं आपको समझाऊंगा, क्योंकि चैनल आप जो देख रहे हैं इसका नाम Saral Bhasha है और मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त अतुल। अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, फ्रेंड से शेयर करिएगा और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर हिट करिएगा, जिससे मेरे सारे वीडियोस आपको आसानी से मिल जाएंगे। एक्चुअली लौंडों को, लड़कों को, नल्लों को ज़्यादातर बड़े ही अच्छे लगते हैं और कोई भी कैटेगरी के मर्द देख लें, उनको बड़े ही अच्छे लगते हैं। बड़े में फ्लैश ज़्यादा होता है, उभार ज़्यादा होता है, ज़्यादा छूने को होता है। और बड़े स्तन वाली जो लड़की है वो जब अपने कपड़े उतारती है तो ज़्यादा ही सेक्सी लगती है। उसमें कामुकता जो है कूट कूट कर भरा रहता है। बिल्कुल सूखी सट लड़की हो जिसका ब्रेस्ट बिल्कुल कम डेवलप हो, आपको मज़ा ही नहीं आएगा। तो ये गुब्बारों को जब आप दबाते हैं, उसको प्यार करते हैं, वहाँ पे किस करते हैं, चूमते चाटते हैं, बहुत बहुत प्यार करते हैं, तो डेफिनेटली जिसमें उभार ज़्यादा है वहाँ ज़्यादा मज़ा आता है। और जब आप हार्ड कोर सेक्स करने जाते हैं, औरत के ऊपर जब आप लेट जाते हैं या औरत आपके ऊपर लेट जाती है, तब जो एक आवाज़ आती है, एक पक ऐसी आवाज़ आती है जब आपका आ, सीना जो है औरत के सीने से या ब्रेस्ट से टकराता है, वो पक वाली आवाज़ आती है, वो बहुत ही मधुर आवाज़ लगती है। इसलिए आवाज़ के तौर पर, लुक्स के बारे में, या फिर जो भी सेक्सुअल क्रियाएं ये लौंडे करना चाहते हैं उन लड़कियों के साथ, औरतों के साथ, हर तरीके से बूब्स जो है बड़े ही अच्छे लगते हैं। तो लड़कियों, आपको समझना है, अगर बड़े बूब्स चाहिए, सरसों के तेल की मालिश किया करो और धूप में खाल, खाली बदन बैठा करो। आपकी दादी और नानी ने ये नुस्खा आपको बताया ज़रूर होगा बचपन में, आप भूल गई हो। अगर आपकी वाइफ की या गर्लफ्रेंड के भी बूब्स ज़्यादा डेवलप नहीं है तो आप उन्हें बता सकते हैं। एक्चुअली एस्ट्रोजन के कमी के कारण भी बूब्स में कम डेवलपमेंट हो सकता है, इसलिए महिलाओं और लड़कियों को अनार का रस, पालक की सब भाजी ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग करना चाहिए और अश्वगंधा का प्रयोग भी वो कर सकती हैं। महिलाओं को भी अलाउड रहता है अश्वगंधा, वायग्रा तो मर्द ही प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन अश्वगंधा बहुत ही अच्छा रहता है, ओवरऑल हेल्थ के लिए भी अच्छा रहता है और <coughs> सारे बॉडी पार्ट्स को स्ट्रेंथन करता है, आपके बूब्स को भी ये स्ट्रेंथन करेगा। तो ये आपको ध्यान रखना है। और सोया प्रोडक्ट्स ज़्यादा से ज़्यादा खाना है। ऐसा कहा जाता है कि मर्द अगर सोयाबीन ज़्यादा खाए तो उनके महिलाओं जैसे बूब्स बन जाते हैं, तो इसलिए महिलाओं को तो खाना ही चाहिए, तो उनके महिलाओं जैसे बूब्स तो बनना ही चाहिए। दूसरी बात यह है कि उन्हें बेंच प्रेस करना चाहिए और डिप्स भी लगाना चाहिए। जी हाँ, महिलाओं को भी डिप्स लगाना चाहिए, तो दंड लगाना चाहिए, उससे काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। तो बस आज का वीडियो यहीं तक, और कोई सवाल हो तो आप ज़रूर पूछ सकते हैं। I love to answer your questions. फिर मिलता हूँ किसी और दिन ऐसी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करते हुए। तब तक के लिए बाय, टेक केयर फ्रेंड्स।